तुम लोग स्टूडेंट्स हो या गुंडे हो जो बीज सड़क पर जगड़े कर रहे हो आज के बाद अगर किसी भी जगड़े में तुम लोग नज़र आए ना तो पीडी एक्ट के तहत अंदर कर दूँगा समझ में आया सब्सक्राइब करने के लिए वहां कोई कबड़ी का खेल चल रहा था कौन सी पढ़ाई कर रहा हूं तुम्हारी पढ़ाई लिखाई के लिए तुम्हारे गारजियन लाखों खर्च कर रहे हैं और तुम लापरवाह होकर जगड़े के मजे ले रहे हो जिस उमर में पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए उसे वेस्ट कर रहे हो अगर ये बात तुम्हारे गारजियन को पता चले तुन्हें कितनी तकलीफ होगी उनको पता है सर मारने के लिए उन्होंने तो मुझे बच्पन से एंकरीच किया है इसी वक्त अपने पापा को फोन करके पुलिस टेशन आने के लिए को इसकी तो आदात हो गई है सर इसे अंदर डल दीजे अकल आ जाएगी पापा सुनो कॉंस्टेबल सर इस लड़के को छोड़ दो और इसके बाप को शाम तक अंदर रखो बेटे की गलती की सजा बाप को मिले यह किस कानून में लिखा है सर अगर बच्चा रोए तो बगलवाले को मारे यह किस कानून में लिखा है सब कुछ बता दिया क्यों हम्हहम सर बस एक बार बलकुल भी नहीं लाइफ में जब कभी भी ये जगड़ा करेगा मैं हार बार तुम्हें ही अरेस्ट करूँगा तो ये है मामला सर आपका टाइम खराब था इसलिए आप इंस्पेक्टर की नजर में आ गए वो तो पहले से ही हीला हुआ है अगर हो सके तो अपना मुहला बदल लो अगर मेरी बात मानो तो आपको ये शहर बदल देना चाहिए अगर आप ये सोच लेगे टेंथ फिल की सला क्यों मानूं तो सेम प्लेस रेगुरर मिलेंगे फिर आगे की कहानी भी सुन लूंगा क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा क्या हाँ जी मेरे बेटे के दुश्मनों ने आपको जौन से मार दिया है ऐसा सपना देखा मुझे भी इसी बात का डर था कि एक नाएक दिन वो लोग मुझे जरूर मारेंगे पर ये तो बताओ मुझे उन्होंने मारा क्यों सिर्फ सप क्या है पिता जी से चिप कर सिगरेट पीता था एक दिन पिता जी को पता चल गए तो उन्होंने मुझे मारा नहीं बलकि पूछा कि क्या तुम्हें सिगरेट पीना पसंद है अगले दिन मेरे रूम में सिगरेट ही सिगरेट थे और मेरे पिता ने मुझे रूम में बंद कर दिया ये और फिर में रात भर पी कर फेंकता गया और सबेरे तक मैंने सारी सिगरेट पीली पिर सिगरेट के दुए से मुझे एकदम नफरत सी हो गई उस वक्त के बाद आज तक मैंने कभी भी सिगरेट को हाथ तक नहीं लगाया तो अब मैं समझाता हूँ कि हम लोग क्या करें हम अपने बेटे को गुंडों के पास में भेज देंगी और उनके बीच में रहकर वो लड़ाई जगरे भूल जाए हम लोग उसके साथ है तो इतना उचल रहा है वो हम नहीं रहेंगे तो पता नहीं क्या करेगा पागल तुम हो गई हो अरे हम है इसली तो वो इतना उचलता रहता है ना जब वहाँ पर रहेगा और जगड़ा हुआ तो जगड़ा सट्र करने के लिए मैं नहीं रहूँगा चोट लगी तो मधम लगाने के लिए उसकी मा यानि तुम नहीं होगी मा रोते हुए बच्चे को अगर दूसरे रोते हुए बच्चे के सामने बिठा दिया जाए तो बच्चा चुप हो जाता है ऐसा कौन सा गाम है जी? तिरूपुरम आंधरा और तमिल लाडो के बॉर्डर पर है जब आंदरा और तमिलाडो अलग हुआ तो तिरुपुरम के बीच में से वो रास्ता निकला गाउं के एक तरफ तमिल लोग रहते हैं और दूसरी तरफ तेलकुल लोग रहते हैं इस गाउं के लोग उस गाउं में नहीं जा सकते और उस गाउं के लोग इस गाउं में नहीं आ सकते एक दूसरे को मारते काटते अतनी जिन्दगी गुजार रहे हैं इस गाउं के बीच लकीर इसलिए खीची गई ताकि तुम लोग एक दूसरे की जान ना लो लेकिन तुम तो एक दूसरे को मारने पर तयार और केशव तुमने उसका पांग क्यों काटा और क्या करते सरपंजी हर बात पर जगणा करने के लिए तयार रहते हैं लकीर किसलिए खीची गई कि लोग इधर ना आ सके और इधर के लोग उधर ना जा सके आपकी जबान रखना चाहते हैं हम लोग इन लोगों के आदमी हमारे एरिया में आकर हमारे आदमी को काटना च तो खेबास कहीं के अधिक है अधिक है मुद्टू पंचायत में किस तरह बात करनी पता नहीं क्या जायदा जागीर होने से को इंसान बढ़ाने होता गांव अच्छा होना चाहिए दिल अच्छा होना चाहिए एक टांग चली गई तो तुम ऐसी हरकते करोगे कितने लोगों की जाने चली गई उसका क्या तुम दोनों को मैं आखरी चेतावनी दे रहा हूँ इसे चेतावनी समझो या फिर कुछ और आज के बाद कोई भी शक्स इस तरफ से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ आया तो बिलकुल अच्छा नहीं होगा यह आखरी चेतावनी है इसके बाद पंचाथ कारवाई कर सकती है एए जी उसके घरवालों को दे दो जी सर पंची कुट्टे के पास दुम होती है पर दिमाग नहीं होता चलो रहे यह क्या भाई हमारे आदमी की टांग काटके हमारी बेज़ती कर दी और हम लोग खड़े खड़े तमाशा देखते रहे टांग के बदले हमें भी टांग काटनी पड़ेगी टांग के बदले में टांग काटने का समाना गया अब टांग के बदले में सीधा सर इतना सब कुछ होने के बाद हमारे साथ कौन आएगा अब कोई न कोई तो इस दुनिया में होगा ही जो मेरा ये काम करेबा तिरुपुरम वहाँ पर एक इंजिनिरिंग कॉलेज है वहाँ पर दोनों लोग पढ़ सकते हैं बस कॉलेज के अंदर नियम ये है कि जगडा नहीं होना चाहिए इसलिए जमीदार ने वहाँ पर एक नियम बनाया हुआ है वहाँ पर वह अंदर भी रहेगा और जैसा तुम चाहते हो सेफ भी रहेगा पर उसको तमिल नहीं आती ना तमिल तिल्गु छोड़िये सब हिंदी में बात करते हैं ये मैंने आपके लिए पाक किया है लगता सब कुछ फिक्स हो गया है अब उसे कैसे भी कंवेंस कर लिजी आप मेरी कंपनी वालोंने मेरा ट्रांसफर तिरूपरम कर दिया है बेटा और अभी पोस्टिंग के लिए सिर्फ दो महीने है और तुमारा सेमिस्टर में शुरू हो जाएगा इसलिए मैंने तेरा एड्मिशन वहीं इंजिनिरिंग कॉलेज में करवा दिया है तु जाकर वहाँ पर सेटल हो जा हम लग वहाँ पहुच जाएंगे बेटा पिता जी आपको पता है ये बात कहां कह रहे है इस तरह से मुझे शहर से भगाने की कोशिश कर रहे है ये मुझे पता नहीं था पापा ऐसा कोई अपने बेटे के साथ करता है क्या लगता है आप लग नहीं रहोगे तो मैं जीऊंगा नहीं पापा आपने मुझे समंदर में भी धकिल दिया ना मैं मचली पकड़के उसको फ्राई करके खा जाओंगा समझ गए ना मैं कहीं पर भी जी सकता हूँ अरे बेटा मा तुम फिक्र मत करो मैं बात कर रहा हूं ना हाँ सुनिये पापा तू ऐसे बात कर रहा है कहीं तरी बस ही ना छुट जाए मुझे ये डर है कि अ कि टाटा कि मा का ख्याल रखना अठेक है जल्दी फागों यहां से करें इसका मूद ना चेंज हो जाए कि अ किए यहां से कि एसे बात कर रहा है तिरूपरो वागया उत्रो भैया ये खेती ये पहाडियां ये हर्याली ऐसा लगता है आप मुझे किसी दूसरे राज्ज में लेकर आए हो अरे नई-अम लोग इसी राज्में है भाई मुझे तो डाउट था हम अपने राजजी में हैं, वो खेती दूसरे राजजी में है क्या कहा? हाँ सर, यह आंदरा तेमिल नाडो का बॉर्डर है, इस तरह फांदरा उधर तेमिल नाडो तो बाप ने मुझे बॉर्डर पिला के खड़ा कर दिया सर, आपको इधर जाना है, उधर गय तो वहीं के रह जाओगे पापा मैं पहुंच गया हूँ काओ जाते ही तेरी आवाज में कितना फर्क आगया है, उतरते ही फोन कर लिया तुने आवाज तो बदलेगी ना पापा, पॉलिशन से भरे शहर से निकाल कर, अचानक साफ सुत्रे वाता उरण में भेजोगे, तो चेंजेस तो होँगे इना, इतना कॉमन सेंस नहीं है फैदराबाद, यहाँ पर आंधरा के बॉर्डर खतम होती है तीरोपुरम, इधर तमिलनाट की बॉर्डर स्टार्ट हो रही है बेटा, तू तो कह रहा था कि समुन्दर पहार कहीं भी बेज़ दो, तुम जीलोगे एक और इडली दो मुझे, बेटा नहीं है तुसके हिससे का मैं ही खाऊंगा ना खाईए, खाईए, खाईए यहां पर इडली सामबर बहुत फेमस है, वो खाईए, आपको फोन करता हूँ, चल, अरे हाँ, एक सेलफी, अब आप स्माइल कर ले लो बेटा, सोर उपए में, सोर उपए में ले लो, सोर उपए में ले लो, अरे सोर उपए में कौन खरी देगा यार, कोई पागली खरी देगा, यह क्या है, बीच रास्ते में बांध कर रखा है, यह देखो, यह होटल है, ठीक है, खाते वे बात कर लेते हैं, आजा, भाई, टूपलेट सामबर इडली, मेरे होटल में कदम रखते ही, इतने सारे ग्राहक आगए, दो पलेट सामबर इडली, ज़रा चल्दी यहां, अरे, बेवकोफ, नीबु कोई इतनी बड़ी तलवार से काटता है, छोटे चाकू से काटते है, रुख ज़रा, पूरा खराब होगे न, पागल कहींगा, ए, हिंदी समझ में नहीं आती गया, कितनी बार बोला पड़ेगा, सामबर इडली दे जल्दी, तुम सब को मेरे बार में पता नहीं है, अभी बताता, तुम लोग आदमियों की जानवर हो, यार, ऐसे कैसे हो सकते हो तुम लोग, अरे जगड़ों में इंट्रेस्ट मैं भी तो रखता हूँ, लेकिन ऐसे सामबर इडली के लिए जगड़ा करना, अच्छी बात नहीं है, यार, अच्छा मेरा बैग लिलू मैं, अरे, दादा, कम से कम आप तो इन्हें समझा ही सकते हैं न, अरे, बाले, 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 भाई ठंडा पानी पीलो लो लो पीलो अरे कोई बकरी को गाड़ी से उड़ा दिया एसी पूरी फैमिली पीछे पड़ गई थी मेरे वो क्या है कि दो दिन पहले उसका अजमी धर आया था उसकी टांग काट डाली उसी गुस्ते में टांग काट डाली अरे तुम लों पागल ह दुश्मनी तेलगु वाले उधर नहीं आ सकते तमिल वाले इदर नहीं आ सकते पर भाई तुमको कहा जाना है केजिन कॉले जाना है भाई तु बहुत किस्मत वाला है पहली बार तिरुपूरम में कोई उधर जाने के बाद सही सलामत इधर वापस आया है एदराबाद में यह बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है अच्छा असल में यह जगडा क्या था ए तुम पढ़ने के लिए हो ना तो पढ़ाई करो ना फाल तुम में इस लफड़े में पढ़ने के कोई ज़रूत नहीं है ठीक है पर हमारे कॉलेज के अंदर जगडा है कोई चांसी नहीं प्रिंस्पल परमात्मा आदमी है एक दम स्क्रिक्ट है प्रिंस्पल के इजाज़त के बिना कॉलेज वो कोई पंक्ची भी पर नहीं बार सकता तमिल वाले हो या तेल्गु वाले वो सब कॉलेज के बार एक बार कैमपस में कदम रख दिया ना तो सब एक समान उनके रूल के इसाब से चलना पड़ता है जिसे भी कॉलेज में पढ़ाई करनी है उनके होस्टल में सबको मिलके ही रहना पड़ता है बहुत बजाया वाई रेखा इन दोनोंने मार पीट किये एक वीक के लिए सस्पेंट करो सर मैं हाइफाई कर रहा यह सब मैं नहीं जानता तुमने अपने हाथ से उसे मारा और मैंने यह सब देखा है गेट आउट फ्रॉम केंपस कमोन रेखा कल रात मैंने रजनी कान की बाश्या फिल्म देखी स सच में यार रजनी कान की एक्टिंग का तो जवाब नहीं रजनी कान तमिल से जादा अच्छा काम तेल्गू में करते हैं इनकी बातों से लगता है रजनी कान से यह कुछ ज्यादा ही इंस्पायर है रेखा वन वीक के लिए नहीं इन लोगों को वन मंथ के लिए एक गोली एक दुश्मान वायर है है मतलब हमारी कॉलेज में चगड़ा होता ही नहीं है भाई एक बात बताओ तुम कॉलेज में पढ़ाय करने के लिए आये हो यह यहां आके मार्पीट करने के लिए आयो अरे बताओ ना भाई लगता है माने का नहीं नल्ला सीनू की देख के गुदा में पैसा लेके तेल्गू और तमिल गुरूप में फाइट करवाता है जीतने वाला महिना पर शेर की तरह रहता है और हारने वाला बिल्ली की तरह है अबैने दूलगों के बारी कना अप्लाओता यह में मुद्धियं के तरह एह करना है कि तुम लों के बारी आपेचान हाँ अज़ रोंक पर दोगार्वा और दोगे जाएश्ड़ू है पहला दिन है ना आज फाइट होगी अरे तो फिर वही चलो ना भाई पता था कॉलेज में ज्यादा दिन तुम टिकने वाले नहीं लगते हो यह लो मेरा काड़ जरुवत बड़े तो मुझे याद करना हुँ बलकेश अरे इटली खाया उनका सामभर नहीं खा सकते हम लोग उनका कपड़ा धोना पड़ता है हम लोगों को तो यह से मार खाएगा तो कैसे चलेगा जा मार उनको कि अजया है कि अजया है इस एड़ी कहीं का यह का विसे नहीं होने वाला है इस महीने भी तेलगु वालों का ही सरुठा रहेगा है यह लूंगी रख ले अपने पास अरे यह तो पूरा रल्लू निंग्ला अरे यह तो पूरा रल्लू निंग्ला प्या चाहिए को ग्या कोल्डेंग गेमें पार्टिसिपेट करना है पांसो रुपे लगेंगे यह लगता है यह तमिल वाला है जम के तुलाई कर दिखने में तो अच्छा लग रहा है अंदर जा ऐसी पिछ पर पहली बार है भाईया मारूंगा की नहीं पता नहीं लेकिन चार मुक्य खाकर वापर चला जाओंगा आजओ आजब श्रव और बुलाओ जाजब उडिए यह जाओ बारूंग कमोरूं चलाओ जो औरूंग पन्ट जो पारूंग मैं वह वह नगा तो एंजोई करोगी या मैं मालोग तो एंजोई करोगी कोई भी मारेगा तो एंजोई करती है अरे उदर कोई मार रहा है इसलिए तो इदर आ गया मैं अरे उनके लोगों को मार रहा है अबे क्या बख रहा है तो सारे सवाल यहीं पूछेगा तो वह चला जाएगा चल्चल्चल्चल्चल्च मार मार पर वह है कौन है इसे क्या अपने अपोजीशन वाजे को मार रहा है बतला अपना ही है यहां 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 हाँ यहां यहां यह को अपना है बाल से बाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो है कर दो पूछ रहा हूं कौन है तू नियू जॉइनिंग है अच्छा यह बात है तो फिर तुम यहां क्यों हो प्रिंस्पल के कभी में होना चाहिए शहर से आये हो लोग गाउं से शहर जाते हैं और तुम शहर से यहां पढ़ने आये हो मेरा भी यही प्रॉब्लम है सर शहर में कुछ होता नहीं है सर वहां तो कोई साथ भी नहीं देता है लेकिन यहां पर मैं साथ मिल जुलकर पढ़तो लूँगा बहुत मज़ा आएगा सर प यहां पढ़ने वादे सभी बड़े-बड़े आदमी बन गया ऐसा प्रिंस्पल साब कहना है लेकर उनकी बात पर ध्यान मत देना यहां तुम्हारे रूम में रहेगा तुम्हें खाने पीड़े के सिवा कुछ सुचता है क्या रहने के लिए सिर्फ रूम नहीं देल भी होना चाहिए जो मेरे रूम में आजा क्या मस्त माल है यह नीचे रहेगा और आप उपर रहोगे और हमसे टकराने वाला सीधा उपर जाएगा उस लड़के के बारे में पता चल गया है वह कॉलेज में नया जॉइन हुआ है गलती से वह बगल में चला गया था मगर होश्यारी से बचकर निकल गया यह बात हमें पता चलिए भाई ठीक है तुम लोग जाओ खेटी किसकी करें उन लोगों ने क्या किया चने की खेटी की हम किसी से भी कम नहीं रहेंगे हम भी चने की खेटी करेंगे इतने लोगों को उसने भगाया है इसका मतलब उस पर अच्छी तरह गुड़ी इवनिंग सर गुड़ी इवनिंग आई विल स्टड़ी सर गुड़ बॉइ क्या ब्रो यह होस्टल इतना साइलेंट क्यों है यह कोई मारता काटता नहीं है रूम और बातरूम को छोड़कर हार जगा सीसी का इसलिए जो भी करते हैं ना एदर उदर ही करते हैं एक मैंना पड़ेगा पता नहीं मेरे बाप ने मुझे कहां फसा दिया अरे यह कहां कहां है पूछला तुम्हारा फैबरिट हीरो कौन है रजनीकान ब्रो रोबाट दस बार देखिए मैंने अब यह उसका फैबरिट हीरो इसलिए यह तामिल है पूछो प्रो आप तो हिंदी इतम फटाफट बोलते हो बाई मुझे फोर लेंगवेजे साती है अब यह उसे चार-चार लेंगवेज आती है कुछ ना कुछ तो गडबर जरूर है मेरी बात सुन कुरू मेरी बात सुन आ कर कितना खुबसूरत है तु तुम आन्द्रा की हो ना अरे क्या ना अंध्रा का नहीं हूं तो यह नहीं रे सकता ग्या अरे तुन रुक यार बान और इतने दिनों से उनके साथ पाइटिंग में हारकर सर जुकाकर जी रहते हैं लोग वह गालीयाँ देते रहते थे और हम लोग चुप्शप सुनते रह हुआ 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 है खेल शुरू हो गया है इसे देख हाँ यह तो सही है ना ब्रो में अभी आता हुआ है कॉलेज के अंदर पहली बार कॉलर उठाकर जीने का मौका मिला है तेलबुता मिल में फार्क मत समझना लड़की होनी चाहिए अट्टा इदर जूनियर और उज़र सीनियर थे ए रोजी तु मेरे साथ लड़किया यह कोलेज में इतनी सारी लड़किया है फिर तुझे मोझसे क्या फ्रेंशिप करें तेरी से खुब्सुरत है मुझे क्यों चुनेंगी एडियट कहीं का तुम तो नहीं देख राया है आपके च्टापू सवी हम लोग शादी कर लें किया ए तू थर्ड यहर में लोग फूर्थ में तो नेक्स यह कर लेते हैं मैं एक फूर्थ में आ जाओंगा किस ती चिप गादिया आँ तालिया बजा रही थी अच्छा गलती से मेरा चाहरा बीच में आगा कितना पॉसेंटेज आयो पॉ-पॉ-परसेंटर बताओ ना बैकलॉक कितना है थ्री तूम्हारा चेहरा है जूट बोल रहा है मगर उंगलियां सही बता रहे हैं कॉन सी इर थर्डेयर रोड़ और मेरी मैं सहले तक पहुंच गया पता भी है पोशन कितना पड़ गया है पता है क्लास कौन सी है ये पता है कौन से फ्लोर पर है ये भी पता है तो पता क्या है बस नड़की को हाई बोलना आता है चलो क्लास में जाओ यह यह जाओ क्या हुआ तुम लोग तो ऐसे खड़े हो गए जैसे बिखारी रजगुला देखकर फॉरन खड़ा हो जाता है बैट जाओ इंजिनीरिंग कॉलेज के अनेजुकेटिड फैलोज लास्ट सेमेस्टर की टॉपर है कार्तिका किवारा भी गैंज फैरो फैरो क्या बात है बेटी इतने कॉन्फिरेंटली खड़ी हो गई तुम चार सब्जक्ट के फेल हो गई हो और दो सब्जक्ट में जस्ट पास हुई हो और तो ब्लैक लिस्ट में तुम्हारा नाम सबसे उपर है अव डेर यू सरापी ने तो कहा कार्तिका मैंने एम कार्तिका को बोल तो मेरे हाथ पर कम पड़ेंगे अरे बाप्र इंगलिश कमाल यार कितना विट अब देती हो तुम तो तो जोर जोर से हस रहा है सर चड़े धास ट्रांसपोर्ट से आयो क्या ना ही सर बस में आया हूं जोक है ये वरी वर्स जोक और तुम जोर ज़ोर से हसते जा रहे हो और तेरी परसेंटेज कितनी बनी थी 91% से नाइंटीवण हाँ सर इंटर्नल टेस्ट में या सेमेस्टर टेस्ट में ड्रंक अंड्राइब टेस्ट क्या बेकार के जोक पे बार बार हस्ता जा रहा है मुझ बंद रखना अपना एक पर फिर स्वारी सर देख बेटा मुझे तेरी काभिलेत पे शक हो रहा है मैं तुसे सिंपल सा सवाल पूछूँगा बस उसका जवाब दे देना ठीक है सर क्या मतलब है उसकी फुल फॉर्म बताओ कम्प्यूटर क्या गलत बोल दिया एजूकेशन हाँ एजूकेशन सर बेचारा नाया आया है ना इन लोगों के साथ कैसे मिल जूल कर रहेगा मैं तो यही सोच के परिशान हो रहा हूं ग्रेट सिंक्रोनाइजेशन तुम लोग दूद और पानी की तरह मिल कर रहो उसी में तुम्हें खुशी मिलती है न तूब ही करो सर हमारे क्लास नहीं लोग फटना दराव स्कूल का सवाल पूछा तुम्हारा लेवल्य कितना नीचे जाचुका है कि तुम्हें जगरा पसंद है मुझे जगरा पसंद है तुम्हें पढ़ाई में इंट्रेस नहीं मुझे इंट्रेस नहीं है अफ कोर्स ठीक ठाक में हुँ जल है कि इसलिए कहती हैं सही इंसान का हाथ पघड़कर चल ला चाहिए झाल झाल जखम पे मरहम लगा रहा है ना इस बार चोट शरीर पर नहीं दिल पर लगी है माँ यहां पर एक लड़की को देखा माँ तेरी तरह ही महालक्ष्मी देवी का रूप है लेकिन अंदर से वो पूरी फुलन देवी है माँ उस लड़की की खूबसूरती उसका घमन भगवान ने उसे कॉक्टेल बनाया है माँ सुनते हो हमारे बेटे को कोई लड़की पसंद आगी है आधते बिलकुल बुरी है लेकिन तारीफ करने की कोशिच कर रहा है इसके दिमाग को पूरी तरह डाइवर्ट करने के लिए हमारे डाकू को वालमिकी में तबदील करने का यही तरीका है लड़की को बोल दिया तुमने कैसे बोलो समझ में आ रहा है एक अच्छी से लव स्टोरी फिल्म देखो एक लव स्टोरी किताब पढ़ो और एक अच्छी से फिलिंग पेपर पर लिख डालो उस लेटर को पढ़ने के बाद लड़की को लगना चाहिए कि अगर यह लड़ देख इंटो प्रसिति व्यां से व्यां आ प्लू कके देखें ड़े ख्यार इस लिए को भूता है तो उससुंद्टिंग मेरे तू मेरे थेखा मुझा च्छांड रही है रिंसलिक है ऐक तो फिल्म से यह ले मैं मैं मेद पढ़ना हूँ तो मेद वाला हो गया क्या इसकी हलादे कैसी हो गए हर बात पे शक करता है पीने का अलागी मज़ा है उसने देख तेलगू में लिखा है इसे तेलगू नहीं आती है इसलिए लिख करके काट रहा है वह पक्का वह तमिल वाला ही है चेर्स चेर्स सुना है शेहर की लड़कियां सर्फ यहां तक कपड़े पहनती है हाँ यार यहां की लड़के अभी अपडेट का हुई है हम लोग यहां तक कपड़े पहने ना तो भी लड़के देखेंगे अरे कार्टिका, तिरे लिए लेटर है कित्मे लोग लिखेंगे लेटर कॉलिज में क्या मैं अंकेली हूँ हाँ, इसको भी लिख सकते हैं, इसको भी तो लिख सकते हैं इस बार किसने लिखा है? कोई हरी है सोचा था मुझे तो लगाई था कि इसके पास से लेटर जरूर आएगा पर दो दिन लेट हो गया चल पर हाई तुम बहुत क्यूट हो बहुत स्मार्ट हो बहुत इंटेलिजेंट हो बहुत डेरिंग बाज ऐसा तुम मुझे कहोगी रहने देते हैं यह लेटर नहीं पढ़ते हैं तुम लोगों को मैं कितना टॉचर करूँगी हां रहने देना बहुत इंट्रेस्टिंग लग रहा है तुम समझदार हो तुम्हें देखकर दस लड़के गिर जाएंगे अगर किसे नहीं कहा तो विश्वास मत करना क्योंकि फूल एप्रिल फर्स को बनाया जाता है लेकिन तुम पूरे साल करती हो असल में तुम्हारा प्लस पॉइंट है कलर वो गधे को भी होता है आखे अगर अच्छी है दी तो जश्मा क्यों? चेहरा अगर तुम खुबसूरत हो तो अईश्विल राय को क्या कहेंगे? तो अगर साफ साफ कहूं तो तुम्हारे मार्क्स की तरह तुम्हारी खुबसूरती भी है सब कुछ है तो प्यार करे तो उसे स्वार्ट कहते है इसलिए मैंने तुम्हें सेलेक्ट किया है तुम्हारे जवाब का वेट करूँगा कि तुम भी मुझसे प्यार करती हो तुम्हारा राक्षेस, तुम्हारा आशिक, तुम्हारा राक्षेस, तुम्हारा आशिक इसे तो सबक सिखाना ही होगा ए रुकना, वो लोग भूखे शेयर की तरह सो लोग है और हम नाजुक सिर्फ पांच लड़किया हैं, क्यों से पंगा ले रही है तू, चलना या से चलना ए चलना ए यहां सीसी टीवी कैमरा लगा है सीसी टीवी होने से कुछ नहीं होता, प्रिंसिपल के कमरे में फ्यूज होना चाहिए यह कब निकाला यह बताना जरूरी नहीं है चलो कितने दिनों के बाद होई है लोग किसमत से धन दौलत लेकर आते हैं और यह क्या अंडवय लेकर आया है हाँ पापा आप चिंतामस की जम्हें पढ़ाई के जहान दे रहा हूं यह क्या है यह इसलिए इनके माबाप ने इन यह यहां भेज दिया है जिससे छिपाना चाहिए था उसे मूब डालकर सो रहा है यह पेवकूफ इसका रूम नमर क्या है 508 चल्ड रूम पंच कर लाइट ओन कर लाइट ओन कर ए उच्छे क्या रहे राची सुबह तो आई थी रात को किसी और को बेजना प्यार ब्यार करेंगे यह क्या क्या रहा है मैं सुबह ही आई थी और अब दूसरी को पेज़ने के लिए इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूं क्या इसको थो मैं अभी सबख सिखाती हूं मैं रही सुचा रिस्पॉंस आई गा लेकिन तुम ही आगी इसका तुम्हीं क्या है हाई वेट महल गोरी क्या समझ रखा है मेरे बारे में हां मैं स्पैक्स पहनती हूं मेरा रंग गदे जैसा है मैं खुब सुरत नहीं हूं मेरी हर चीज से तुम्हें प्रॉब्लम है तुम जानते क्या हो मेरे बारे में हां मेरी ओरिजनालिटी क्या है पता है मैं दालू पीती हूं और पीके मारती इतनी सी थी ना तब ने कोई बाल बांका निंग कर पाया अब बड़ी हो गई ना तो वाइलन्स वाने छोड़ दिया अलेक्टर को कवर करनी की कोशिश कर रही है लेकिन तुम मेरी ओरिजनालिटी को बाहर मत निकालो समझे बता मैं कितनी बर तरे सपने में आई हूँ चल बत साथ में लक्षमी आती तो कितना अच्छा होता है अब तक आई क्यों नहीं रेड़ा असर एक्स्क्यूज मी आप कल दिखाई नहीं थी पती की साथ पिक्चर देखने गई थी क्या है अजी ए तुम यहां क्या कर रहे हो तुम्हारी सीथ वाह है तुम्हारी नकल गर ग여 पोरे युर्वसिटी में टॉपर बन जाओंगा ना बखवास मत करो हो जाकर अपनी सीट पर बैठों वन theatre स्रसे कम्प्लीन करण अरे तुम अपनी सीट पर बैठो अपने पेपर लिखो और युनियो सिटी में टॉपर बन जाओ समझी सार्थ यह रुख जा रहा हूं जाओ अरे बापरे टेक्स्बूक को पूरे दुपटे में जरॉक्स मार दिया है मैंनत करने की बाद की थी है यह महनत है तुम्हारी मुझ ऐसे चीजों की आदत नहीं है यार तो इस तरह ड्रेस पर लिखना बच्पन से आदत है क्या अभी पेपर लिखो बाप दे मिल्ला कैदी नमबर 147 देखी ना देखा उसके वाद वो नर्सिम्मा रेडी की नहीं वाली मूवी आरी है ना सूपर हीरो एड दे टॉप वो भी सूपरेटी होगी क्या मूवी बनाई है एक्तम रियलिटी पर है वह जो पीछे बैठा है ना सार वह चीटिंग कर रहा है अरे इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है चल लेकर आया वहां तक तो ठीक है लिखने के बजा हवा में क्या देख रह क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी थैंक्स फोन उठाया वैसे लगा नहीं था कि तुम अपना नंबर मुझे दोगी यह सारे चीट फिर से बनाने पड़ेंगे जस्ट टैन मिनिट्स जो भी बात करनी है बोलो मैं सुनकर चली जाओंगी तुम्हारी पीट को देखके बोलू कार्थिका वो तुम्हें से देखती हो तो मैं डिस्टर्ब हो जाता हूं थोड़ा पलट जाओ नो प्लीज पहले मेरी लाइफस्टाइल ऐसी नहीं थी कार्थिका रोज एक फाइट रोज एक केस मेरे पापा कहते थे मेरे पैर जमीन पर नहीं रुखते थे और तुम्हें देखने के बाद सच में मेरे ये पैर जमीन पर नहीं है कार्थिका तुम्हें सच में बहुत पसंद हो अगर तुम हाँ कहोगी तो मेरी जिंदेगी बदल जाएगी तुम्हारे लिए मेरे दिल में बहुत सारी फिलिंग्स है कार्थिका छल्हाट परसो जो एक्जम दिया था उसका रिजल्ट आ गया है क्लास का टॉपर है कारतिका कारतिका तुम नहीं तुम एम कारतिका हो जो फर्स्ट आई वह यल कारतिका है मैं हाँ तुछी बेटी खड़ी हो जा गिवर बीगेंड्स थैंक्स अहां क्या चला गया क्या सब्सक्राइब मुझे तो कुछ समझ मिलिया रहा है कमा लोग और अरे अहां मेरे सामने ही एक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब न मुझे पड़ाई आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन अब तो सब चेंज हो गया है तुम तक लास्ट आपर बन गई हो तो सचा मैं ही साइड हट जाओं मतलब पहले जहां भी मिलते थे वहां मुझे ड डिस्टर्ब कर रहे हो ऐसा क्यूं ठीक है क्या ठीक है मैं चब बोल रहीं उसका जवाब दो उसका जवाब दो मुझे डिस्टर्ब क्यूं खरत रहे हो ठीक है ओ ये पागल हो गया है चलो जाओ एई पापा के साथ friendly होना चाहती थी नहीं हो पाई मा के साथ open होना चाहती थी नहीं रह पाई मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी मैं दूसरों की तरह रह रही थी पर तुमने देखा कि वो मैं नहीं हूँ, इसलिए डिस्टरब हो गई थी, तुमने आइडेंटिफाइ किया कि असल में मैं क्या हूँ, मेरे अंदर जो मदला आवाया वो तुम्हारी मज़ा से आया, अब ये सब होने के बाद तुम सालेंट होकर जा रहे हो क्या कहा, जरा फिर से कहना मैं मैं नहीं हूँ, ये बात तुमने आइडेंटिफाइ की थी, मेरे अंदर जो मदला वाया वो तुम्हारी मज़ा से आया है, और उसके बाद सालेंट होकर जा रहे हो तुम्हें मार्क्स के साथ बाते भी करना आ गया, आओ अगर हमारे बीच के डिस्टन्स को मिटाना है, तो पापा को इंप्रेस करना होगा, इंपॉसिबल, तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे ये इंपॉसिबल है, भाई एक इंफॉर्मेशन चाहिए, मुझे एक इस्टाल्मेंट भरना है, पेटिये में, क्या, कारती के डिटेल चाहिए, अभी देता हूँ, वैसे डिटेल्स लेना इतना इजी नहीं है, वो लड़की जो है, वो बेटी है, केशोंकार की, वो तिल्गु वालों में सबसे बड़े हैं, भाई डरा रहे हो या फिर डर रहे हो, भाई जरा समल के बोल रहा हो, पागल कहीं का, भाईया, कुछ आइडिया भी दे दो गया, लेकिन उसके शेव बलु को कैसे इंप्रेस करूं, वो तेरे बारे में सारी इंफोर्मेशन निकाल रहा है, वो किसलिए है, अरे तुने जो कमाल किया ना, उसके आदमियों को मार करके, इसलिए वो तेरी बहादुरी से बहुत परभावित हो गया है, इसलिए सोच रहा होगा कि अपनी बेटी की शादी तुस्से करवा दूं, थैंक्स, मैंने कोई याडिया ने दिया भाई, पर मुझे तो आ गया ना भाई, गाउं का चरित्र हमारा चरित्र होना चाहिए, अगर तुम दोनों में दुश्मनी है, तो का एक दूसर भाई, उस दिन जो बच गया था, वो यही है, सर मैं हैदराबाद से यहाँ पढ़ने के लिए आया हूँ, जैसे मैं बस से उतरा, तो वो आपका आदमी है ना, वो मुझे बोला कि यहाँ पर ब्रेकफास्ट बहुत अच्छा मिलता है, और इडली सामबर का ओडर दे दिया, लेकिन बाद में मैंने देखा कि वो वेराटी, वेराटी के ऐसे ऐसे चाकुली कर आ गया था, मार देते तो मेरी समाधी बन जाती सर, मेरी फैमिली की रिस्पांसिबिलिटी कौन देखता, अरे रे, हमारा कुछ नहीं कर पा रहे है, तो किसी बाहर से आई हुए आदमी पर अपनी ताकत दिखा रहे हैं, एक बारामने सामने आजाब फिर पता चले हैं इसमें कितनी ताकत है, तेखिये सर पंजी, कोई कुछ भी बोल दे तो उसके लिए पंचायत एकना बहुत गलत बात है, यहां आने से पहले हमने इसकी शकल तक नहीं देखी थी, और पंचायत का काम सिर्फ बातों से नहीं चलता, सबूत चाहिए, अबे सफेद दड़ी तेरी तो, तुम लोगों ने इसको देखे बिला इसके साथ फोटो किछ वा लिया, यह फोटो क्या है रहे, सेल्फी बोला था भाई, इसलिए मैंने, तुझे सेल्फी लिए थी, हां, वो किला जीज या तो तुम पंचाइद के सामने माफी मांगो, एही तो एक बात कान खोल के सुन लो, तुमारे जगे कोई और लीडर होगा माफ किजिए स्थर पंची एए, चलो ने चलो फर्स्ट टाइम, बिना कुछ भी खाए हमारा पेट भर गया एक बार ज़रा हमारे घर आओ, खाने पर, दावत करेंगे, जम करेंगे हलो, मिस कार्थिका, मिसेस बनने के लिए तयार रहो तुम्हारे पापा मुझ पर फुल इंप्रेस हो गए है, बोले फ्री होते ही खाने पर आजाना ऐसा क्या, कल हमारे घर पर फंक्शन है, तम कल ही आजाओ क्या बात है ब्रो, कहां जा रहा है, बिर्यानी खाएगा, कहां, कहां पर बिर्यानी खाने के लिए तेरे ससूर के घर पर क्यों, देखेगा तो जान से माण आज़े कर आपे डर मत मेरे ससूर जी मुझ पर फोल इंप्रेस हो गए और उन्होंने खुद मुझे खाने पर बुलाया, अच्छा मेरे ससूर जी का घर पता या घर तो कमाल का बनाया है, घर पर तो बराबर लेकर आया है तो क्या कर रही है पूरे घर में पानी कर दिया क्या है यह सब तु बच्चों के साथ बच्ची बन गई यह पकट जाकर वहां बान दे माँ जा बाद मजा यह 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 हाँ हाँ ओई, क्या देख रहे हो हाँ बीट एक थड़ी है चले हट खले हो पुष यह पुष यह अँ यह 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 है यहां पर हो क्या रहा है अगल के घर पर अंकल नहीं रहेंगे तो और रहाइकtt पूछा तोह थी लोग है of को बोला तुम अल कारतिका को बेटी उटेलबु वालों में सबसे बड़े हैं पर उसकी बेटी का नाम भी कार्टिका है, फंस गया यार, एसकेप कुछ इकार पड़ा, भाई, वो आ गया पिता जी के जनम दिन पे वो बकरे की नहीं इंसान की बली मांग रहे है, इसका तो सर काट दूँगा, काट डालो हाट अँ यद्जगा हेलो हां बिटा कैसे हो कहा हो लाइफ मैं फॉर्स टाइम पापा घर की याद आ रही है हां उसे घर की याद आ रही है बहुत बदल गया है अब तो हो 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 सारे बच्चों और और अर्थों को अंदर लेके जाओ लुको बेटा हमारा दुश्मन होने के बाब जू दिये यहाँ पर क्यों आया है यह जानना बहुत जरूरी है आया नहीं अंकल उसे यहाँ पर मैं लेकर के आया हूँ मैं तमिल हूँ अंकल तमिल हूँ मैं मैं तमिल हूँ भाई बेठा तेरे से जादा होश यार हूँ मैं तु मुझे भसाना चाहता था ना तुझे मैंने भसा दिया आयम से भाईया तमिल है तो क्या हुआ इसने हमारे घर में करतम रखते ही मुझे ताने दिये थे आग में घी डालने आ गई कि इतना क्या खा रही है वजन कम कर अपना नहीं तो फाट लेगी तरी तो यह नहीं वो नहीं दोनों को खत्म कर दो कि पानी में डालूं क्या हुआ अब गदों दिखाई नहीं देता तुम लोगों को तीछे अर्जा परना जटका लगेगा अरे पापरे इमोशनल में इनको यह भी नहीं पता चला कि करंच लगया है अब क्या करूं तुम लोग अपने हथियार नीचे डाल दो हम लोग चले जाएंगे फैक दो रे अथियार जल्दी फैको दादा की है दादा तो नहीं है ना क्या सोच रहा है उनकी जान जान है और हमारी जान जान नहीं डाल दे डाल दे अब ज़र ठेर जाओं क्या बात कर रहा है तिरे पास हिमत नहीं है तो मुझे ते मैं डालता हूं सब को हिला दूंगा बाइक की चावी दे यह ले तो गाड़ी स्टार्ट कार यह कहां डालना है डालते रहे मैं तो चला अब बोलो ब्वाइस वाट टू डू डू एंड वाट नाट तू डू डालू मैं डाल दू इधर डालू इधर डालू जैसे ही टीवी चालो किया बिजली चली गई अहाँ करेंग मा तू ने क्यों दोका दिया अहाँ अब तो फिर से आगया अब आप भागु है अब आप अब आएएएएएए मैं औरू जाओंगा वो लोग मुझे माठालंगे मैं अपने दादा की चके से पूरी गुरूँगा उनके सप्ने सप्ने रह जाएएँगे अब तेरी वज़े से मुझे जिसको इंप्रेस करना था उसी से पंगा ले लिया मैंने अरे कार्ति का जूढ हो ना इसलिए मैंने तेल्गु वाला समझ के उस तेल्गु वाले की सारी डेटेल सापको दे दी थी भाई तुझे पहले से पता है पता है काई से मैंने कौन सा पूछा तू है तरा बकुछ दाला और मेरा वह दोस्त गोपाल यह यह कपाल पांगल हो गया ता मैं आखें बंद करके वेज को नॉन्वेस समझके खा गया अरे जो हो गया सो हो गया सब छोड़ना है उस वारे में क्या सोचा अरे ऐसे कैसे छोड़ दे आजादी 15 अगस्त को मिली थी तो क्या हम हर 15 अगस्त को याद नहीं करते हैं क्या अब आज तुझी माफ करना मैंने तेरी बात नहीं मानी यह हमारा ही बंदा है तुम लोग ने कैसे पता लगाया वो क्या है ना कि विकेंड में भी दारू पी रहा है ना इसी लिए यहां क्यों आये हो तुम ए तुझा मैंने देखा यह दिल्गु वाले से बात कर रहा था कोपचे में लेकि इसको अच्छे से धोला ला मैंने बात करा तो दोड़ाला रूम में रखेगा तो नहीं पता होगा तो रहेंगे पता होगा तो क्यों रखेगे अरे कैसे भी गुरू मुझे माफ कर दो मैं कभी तेल्गु वालों से बात नहीं करूंगा मैं कसम गाता हूं मुझे माफ कर दो अरे गुरू नीचे देखा तो इसकी जिंदा मत कर हम इसे देख लेंगे चल बेचारा सूसू उस ने नहीं तूने किया है वो मेरे गांव आया पकड़ नहीं पाए मेरे करीब आया समझ नहीं पाए मेरे घर आया कुछ नहीं कर पाए फिर तुम लोगों को पालने का क्या फाइदा एक और अपने गुश्य को शांत करो आज के बाद वह जो भी करेंगा मुझे पता चल जाए critis रेखेंगे तो इस चरी जाएगिआज इसे छोड़ं दिया तो मन को शांती नहीं मिलें छोफी आज से पहले ऐसा नहीं हुआ था इस तो करना पड़ेगा जाओ तुम लोग कॉलेज का लड़का बोल रहा है तेरी बेटी को नहीं पता है क्या हमारे गाओं में जो कदम रखने के लिए ड़ते हैं वो घर पर आ गया इतनी हिम्मत किस ने दी उसे अचीब से कपड़े बालों को कलर और इंगलीश में बातें करती है बापरे क्या ये हमारे घर की बहु बीटियों की लक्षण है और पढ़ाई में कौन सी अची है हमारा मुर्गा जितने अंडे नहीं देता उससे ज्यादा तो तेरी बेटी लेकर आती है घर में अगर इंजिनियर बन भी गई तो उससे क्या होगा मुथू किसी के साथ अगर इंग्लिश पिच्चर देखने चली गई तो देखने वाले तेरे मूपर थू थू करेंगे हाँ कार्थिका कार्थिका पापा जो लड़का कल आया था वो तुम्हारे कॉलिज में पढ़ता है जी पापा क्यों आया था इस पुद्धी नहीं भसाया है इसने तो फिर से ड्रामा शुरू कर दिया अगर ऐसे ठाना तो मैं कॉलिज नहीं जाओंगी ठीक है कॉलिज छोड़के बढ़ा है लेकिन मैं सिसली कि आप घर से बोल रही थी कि मुझे पढ़ना है आपी ने का पढ़ो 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 जबर्दस्टी मुझे होस्टल में नाम बढ़ा है लेकिन इसली कि आप घर से बोल सको कि मेरी बेटी इंजीर है मैंने कितनी मेहनच से पढ़ाई की थी और फर्स्क्लास पास भी हो गई और आपको पता है पुरी क्लास से मेरे लिए क्लापिंग भी की थी प्रिंसिपल को फोन कर रहे मुथू इसकी पूरी जन मैंने क्या कहा था अगर किसी ने ऐसा बोला तो उसे एक घंटे उठक-बैठक करना पड़ेगा शीज ब्रिलियंट स्टुडेंट इस बार की एक्जाम में शीज टॉपर यह है मेरी बेटी कल से तु कॉलेज जा बेटा ठीक है ए सामे कुसाय तो भी नहीं रोख सकता और चल जा यार आजकर बिलकुल मजा नहीं आ रहा पढ़ाई में तो मनी नहीं लग रहा मेरा सच कह रहा हूं मैं फ्रेंडशिप तो तुम्हारी है साथ में आते हो साथ में जाते हो भाई तुझे एक कहानी सुनाता हूं तुझे क्या समझ में आया बताना एक साप ने एक पावर से दोस्ती कर ली दोनों जो है एक साथ रहते थे एक दिन पावर चला गया तो पता चला कि ये तो सिर्फ साप है अब साप के अंदर जहर नहीं था वो क्या है कि साप के अंदर फोन लगाता हूँ जौब नहीं देती, मैसेज का रिपलाई भी नहीं, क्या हुआ है, बोलो ना जवाब दो, जब तक बात नहीं करोगी हाथ नहीं छोड़ोंगा, हमारा मिल नहीं हो सकता, लेकिन क्यों, तुमने क्यों नहीं बताये कि तुम तेलुगू हो, तुम तमिलो ये तुम्हें चाहाई यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी, वर्क आउट नहीं होगा, भूल जाओ मुझे, ओहो, मैं तेलुगू वाला हूँ ये जानकर, चाहत कम हो गई है, तुम नहीं जानते ही, इतना सा नहीं है, एक तेलुगू घर आ गया था, तो तुमने देखाना क्या ह हो गया था, अब अगर हम दोनों को मिलना है, तो पहले हमें दोनों गाओं को मिलाना होगा, और ये तो इस जन्म में होने से रहा, एह, एह सत्या, तुने तेलुगू वाले को रूम में क्यो रखा है, मेरी कोई गल्ती नहीं है, मैंने कुछ नहीं किया, मैं ही हो, तुझे जगाने के लिए किया, क्यों मेरी जिद्नगी के साथ खेल रहा है तुभाई, सुक नहीं है, संतोश नहीं है, कम से कम सोने तो दे ठीक से, लाइफ को नींद लेकर खराब नहीं करना चाहिए, मरने के बाद तो वैसी हमेशे के लिए सो जाएंगे, लगता है तुभी मार डालेगा, अच्छा ये बता, ये दो गाउं को मिलाने के लिए क्या करना पड़ेगा, वीर और केशो जब तक एक नहीं होंगे न, गाउं एक नहीं होगा, मेरे ससुरी जी बहुत मूर्ख है, बात नहीं सुनेंगे, और कैसे मिला सकते हैं, बिरिया नहीं खाएगा, हाँ, कहा पर, क्या यार, बिरियानी के नाम पर हमेशां अदाल करने के लिए सोचता है, इन्हें पता चलिया कि मैं तब ही दो काट डालेंगे, अरे इसलिए तो ये टी-शिट पहना आया है तुछे, बेटा तुम्हारे आने से घर में रोश्णी आ गई, आजाओ, ये कौन है, मेरा फ्रेंड एंकल, भाई, मुझे तो ये उस पार्टी का लगता है, टी-शिट नहीं देख रहे हैं किसकी तस्वीर छपी है, आँखे चली जाएंगे शक करने से, आजाओ, आजाओ, ऐसा लगता है जैसे, मैं अपने आपको देख रहा हूँ, अच्छा, खाना बिल्कुल गरम है, शर्माना मत पेड भर के खाना, बेटी कार्टिका, अरे बेटा तेरा क्लासमेट आया है, आना, केशाओ अंकेल, अगर आप बुरा नाम आने तो एक बात पूछू, आपने अपनी बेटी का नाम कार्टिका ही क्यों रखा, उस वीरा मुथ्थू ने अपनी बेटी का नाम कार्टिका रखा इसलिए, क्या सिर्फ उसी की बेटी सोभाग्यवती है, मेरी नहीं, सिर्फ ये नाम वही रख सकता है, मैं नहीं रख सकता क्या, इसलिए रखा, दिखा दिया कि कार्टिका नाम मैं भी रख सकता हूँ, खाना खाओ, अब इस घर में एक बेटे की जो कमी है, जो मेरे दुश्मनों को मार भगाए, मैं ऐसा दामा तुम में देख रहा हूँ, क्या तुम मेर कार्टिका से शादी करोगा, सर मैं विरामुत्तु की बेटी से प्यार करता हूँ, मैं यहाँ तुझे अपना दामाद बनाना चाहता हूँ, और तुम दुश्मन की बेटी से प्यार करने की बात कर रहा है, आपके बेटी से शादी करके क्या मिलेगा, आपकी बेटी को पती मतलब वो क्या तेरे पाउं दोएगा यानि वो हमारे सामने सिर जुकाएगा यह हुई ना बात इसे प्लाइन कहते हैं यह बता वो लड़की तुससे प्यार करती है क्या जान दे देगी सर हमारी शादी के लिए आपकी हिल्प चाहिए बेटे अब तु इस विशे को छोड़ दे तेरी शादी पूरे गाउं वालों को पता चलेगी वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना κुझी को वीरा मुथ्थ। कोई बताएगा क्या हुआ कोई काटने वाला नहीं था औरतों का सहरा लेके घर में कडम रखा ये क्या हो रहा है सर मैंने क्या बोला था वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी मैं धूम धाम से करूँगा इतना सब कुछ होने के बाद उस लड़की से शादी कोन करेगा उसके सामने कोई आप्शन ही नहीं होगा तो ये उसका दामाद है ये फिक्स हो चुका है लेकिन सर ये सब करना तो गलत है अभी जो मैं कर रहा हूँ वो सब तुम्हारी भलाई के लिए हैं अब यहां पर सिर्फ ये देखना है कि सर्पन जी क्या बोलते हैं इन्हें फैसला सुनाना ही पड़ेगा सुनो जो हो गया सु हो गया कहकर बात को खतम करोगे ऐसा नहीं चल सकता क्यों केशव क्या किया तुम ने ये एक लड़की की इज़त को सरयाम उचाल दिया ये बात कैसे भूल गया तू कि एक लड़की की इज़त गंगा की तरह पवित्र होती है से खिलाफ बात करेगा तू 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 जिस जाइदाद पे घमन है ना उसे खरीद कर मैं तूझे इस गाउं से निकाला दे सकता हूं या तो माफी मांग या ये गाउं छोड़ कर जा मुझे माफ कर दो मुथ्धू देख बेटा तू गाउं में बाहर से आया है गाउं में लपड़ा क्यों कर रहा है कॉलेज में डिग्री लेने आया है ना तो वही कामकार जान पर मत खेट आज के बाद गाउं के किसी मसले में टांगड़ाई तो पंचाय बीच में नहीं आएगी सुन रहे मुथ्धू निप पंच ये अगर बेज़ती हुई तो शम्शान बना दूंगा एक हफ्ते के अंदर अपनी बेटी की शादी तैकर के उसकी शादी करवाऊंगा अगर कोई भी बीच में आने की कोशिश करेगा तो पंचायत नहीं पंच नामा होगा एए चलो रहे चलती हूं टेक एर बाइ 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 गुल्स बाइ रीजिनल फिलिंग्स पर अधारी था ये कॉलेज और तुमने इसका मीनिंग ही बदल दिया इस गाउं के जगणों का असर मेरे कॉलेज पर ना पढ़ने पाए मैंने हमेशा यहीं चाहा है और ऐसे में मेरे कॉलेज के स्टुडेंट की वज़े से इस गाउं में जगणा हुआ जो लोग मेरे कॉलेज की तरफ आँख उठा कर देखते नहीं थे वो मेरी तरफ उंगले उठा कर अपनी बेटी को लेकर गए आपको जो दुनिया नजर आती है वो नहीं है सर आप जैसा सूच रहे हैं वैसा यहाँ पर कुछ करेक्ट नहीं है हर कोई यहाँ पर बस नाटक कर रहा है सीसी कैमेरे के सामने अलग और आपके सामने अलग कॉलेज में फ्रेंड्स हैं इसका मतलब यह नहीं है कि सब लोग मिल चुके हैं रीजनल फिलिंग्स उनके खून में है इसलिए तमिल वाले समझ कर तेलगो वाले नफरत करने लगे और जैसे उनको पता चला कि मैं तेलगो वाला हूँ तो तमिल वाले नफरत करते हैं गाउं में जगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है सर यहीं पर एक दूसरे की जान के दुश्मन है कमीनों ने हमारे साथ दोखा किया छोड़ेंगे नहीं उने चलो तेलगुवाले के लिए तेरा क्या ओपिनियन है बहुत अच्छे लोग है उन्होंने ही बाहुबली बनाई थी ना अच्छा तो इसलिए कटपा की दरा पीट पीछे वार किया तूने हां कौन सी पीट की बात कर रहे हो भाई क्या आपस में लडाई कर रहे हो तुम्हें पीटने के लिए आज हम लोग आए हैं चलो रे आतों आजाजा रुक क्यों गए मारू न यहां तो कैमरा भी नहीं लगा है ओहो मैं समझ गया तुम लोग यहां इसलिए मार पीट करते हो कि मुझे पता न चलने पाए मेरे सामने बहुत डिसिप्लिंड नजर आते हो तुम लोग कॉलिज की फीस नहीं भर सकते स्कॉलर्शिप देता हूँ मैं एक्जाम फीस नहीं खाने के पैसे नहीं होते तो अपनी सेलरी से कैंटीन का बिल भरता हूँ मैं और इसलिए तुम लोग मेरे सामने डिसिप्लिंड का ढोंग करते हो दोखे बाज हो तुम लोग इस तरह जगणने से क्या फाइदा होगा तुम्हें अच्छे मांक्स मिलेंगे अच्छी नोकरी मिलेगी या तुम्हारा फीचर ब्राइट होगा कोई फाइदा हो तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तयार हूँ राज ये भले अलग है लेकिन देश तो एक है ये बॉर्डर को लेकर जगणे क्यों कर रहे हो भूल जाते हो कि हम समी भारतवासी मैं नेक्स्ट जेनरेशन तयार कर रहा हूँ और इस जेनरेशन में मैं स्टेट की फिलिंग को जड़ से खत्म करना चाहता हूँ लेकिन तुम लोगों ने मेरे विश्वास को तोड़ दिया तुम लोगों को ना सुधार पाना मेरी अपनी गलती है इसलिए मैं इस कॉलेज से अपने आपको रस्टिकेट कर रहा हूँ गुड़ बाई अपको नहीं बोलना चाहिए सर मुझे बोलना चाहिए दरसल पैसो के लिए मैं बहुत नीचे गिर गया था इनके भी इस दूरी नहीं पैदा करना चाहता था सर मैंने जो गलती की है उसके लिए आप कॉलेज छोड़कर चले जाएंगे तो कॉलेज की नीव हील जाएगी सर ये पाप मुझ पर मत चड़ाए सर हमसे बहुत सारी गलतिया हुई है सर आज हमें बहुत अफसोस हो रहा है हम सच में शर्मिंदा हैं सर आप जैसा चाहते हैं वैसा स्टुएंट बन कर दिखाएंगे सर हमें एक मौका दीजिए सर सर हमारा यकीन कीजिए अब हम आपस में नहीं लड़ेंगे अपसे हम दोस्त की तरह रहेंगे सर आप सॉरी भाई बले ही अंजाने में तुमसे गलती हुई लेकिन अच्छा ही हुआ यही बलाओ मैं पूरे गाउं में चाहता हूं और इस कोशिश में जब भी तुम्हें मेरी जरुवत पड़े तो तुम मेरे पास आ सकते हो सर वीरा मुथ्थु जी का गर यही है पापा आफ्टर ड्राइवर जहां हम बोलेंगे वहां वो गाड़ी रोकेगा उसके बोलने समने ही उतरेंगे शो सम एटिट्यूड अरे बेटा जाने दिला गाड़ी देरी हो रही है पेटा बिल्कुल सही क्या रहा है अक्रबकड खेलना पड़ेगा बाद में खेल लेंगे जब मैंने कहा कि अभी मतलब किया भी कार को चलाते रहो जब बेटा बोलेगा तभी रोकना अलगी डैडी गाड़ी यही पर रोको पापा यह वीरा मुट्टू का घर है ना एक बार देखा था बेटा क्या यादास्ता देरी यह सब आपकी देन है मम्मी काफी तो बड़ी अच्छी बनाई है भाई साथ मेरे बेटे का नाइजीरिया में नर्सरी का बिजनिस है हाँ खेती करते है क्या अब यह क्या खेती की बाते लगा रखिये लड़की को दिखाई है ना जल्दी पान के खुश बूलू पज्जे को छोड़ लड़की आई है देख यह लड़की तो एकदम मोम की गुड़िया है कुछ भी मत बोला करो मेरे सामने आपकी नहीं मेरी फिलिंग्स इंपॉर्टेंट है इनके साथ टू मिनेट्स प्राइवेट बात करना चाहता हूं विदाउट योग परमिशन आज कल तो यह सब कॉमन बात है ना हम सब लोग इने छोड़कर बाहाल चलते हैं ना हलो पूरे गाउं में पूस्टर का क्या लफड़ा है क्या आपने किसी से लफड़ किया है आप मुझे क्या सकती हैं यू कैन ट्रस्ट मी एक दोस्त समझ कर बोल दीजे प्लीज हां मैं एक लड़के से डीपली प्यार करते हूं तुम से शादी तो कर लूँगी पड़ल में वही रहेगा अब क्या बोलू मैं not just love just true love heads off if you don't mind क्या मैं उसे बात कर सकता हूं प्लीज ओके डायल कीजे न हलो हलो ब्रो जस्ट मिनिट हां जो बात आपने मुझे कही एक बार फिर से दोराएंगी प्लीज तुम से शादी हो गई तो भी दिल में वही रहेगा कार्तिका थेंक्यू सो मच ब्रो मैं सोच रहा था कि लाइफ में रिवेंज लेना खत्म हो चुका है लेकिन तुम्हारी वज़े से फिर से चांस मिल गया रिवेंज मतलब मैंने एक लड़की से डीपली प्यार किया था ठीक शादी के टाइम उसका लवर उसे शादी के मंड से और का इवेंज मुझ पर क्यों देख हाथ की पांचे उंगलिया बराबर नहीं होती हैं यह मामला भी ऐसा ही है एक क्रो ब्रदर एक हफ़ते के अंदर मैं इस लड़की से शादी करूंगा शादी रोकने के लिए जो तू कर सकता है वो तू कर ले प्यार में धोखा मिलने यह हो रही है वही फिलिंग तुझे भी होनी चाहिए तेरे केंटर को जाननी के लिए तैरे दोस्त का पता लगाना होगा और तेरी क्यारा मिलनी के लिए तरहे दुश्मन का यह एक इनिल जो तुझे मैं हिंदी में सुना रहा हूं पूरे दिल से आज से तु मेरा जानी दुश्मन है यह पापा यह लड़की मुझे पागलों की तरफ पसंद आ गाई है इंगेजमेंट नहीं होगी डारेक्ट शादी इंगेजमेंट के बिना शादी कैसे होगी भाई साब डारेक्ट शादी कर लेते हैं एक हफते में शादी कैसे हैं और शादी भी एक मेंटल के साथ आप सिर्फ हां बोलो उसे उठा कर ले आते हैं यह तु बेवकुफ है क्या प्यार करने वारी लड़की कोई उठा के लाता है क्या मेरे भाई तु तो केशो को पसंद है ना फिर प्रॉब्लम क्या है भाई तो गाउं में नहीं था एक सप्ता नहीं था सैसुराल गया था कर तो आया हूं मैं जो से प्यार करता हूं वह विरा मुत्तू जी की बेटी है मुत्तू जी की बेटी लेकिन तुने तो केशो का डिटेल वांगा था ना मिस अन्रस्टेंडिंग भाई तु इस लफड़े में क्यों पड़ गया किसी तेल्गु लड़की से शाधी करनी यार मैं बचपन से मेगा स्टार का फैन हूं उनकी स्टाइल में मैं डैंस भी करता हूं मुझे तो वही लड़की चाहिए लड़की तभी मिल सकती है जब यह दोनों गाउं एक हो जाएंगे और एक करने के लिए पहले जगड़ी की वज़े पता करने हैं हमारे मास्टर जी की बात है एक समाने में हम लोग बिलकुल भाई की तरह रहते थे एक दूसरे के घर आते जाते रहते थे लेकिन अब एक दूसरे को काटते फिर रहें असल में यह गाउं अलग हुआ क्यों यह बात सन 1973 की है जब मदरास और तेलगू को अलग अलग राज्य बनाया जा रहा तिरूपुरम गाउं के लोगों को यह सूचित किया जाता है कि मदरास से आंद्रा अलग हो रहा है इसलिए राज्य सरहत का निर्वान हुआ है इस प्रकार जो सरहत है वो तिरूपुरम के बीच में से निकलेगी आप सब लोग आकर अपनी सिगनेचर कर दीजिए फिर इस गाउं को दो हिस्सों में अलग-अलग बांट दिया जाएगा ऐसा केंदर सरकार का ओडर है यह कैसी बाते कर रहे हैं तुम अगर यह बात हमारे जमीदार को पता चली तो जानते होना क्या होगा इस गाउं के जमी तुकी जाएँ आएँ भोपली पुटकी जाएँ रा महातुर केशव की जए रा महातुर केशव की जए बाई-बाई की तरह मिल जुल कर रहने वालों को अलग करने वाला तू कौन है सहाब, यह केंदर सरकार का आदेश है बन कर, यहां की हम सरकार है, हमारा राज्य है, हम हमेशा साथ रहेंगे और साथ मरेंगे तू ने क्या सोचा, तू हमें अलग कर देगा तेरी सवाधितो हम लोग बनाएंगे हमारे बीच में लकीर कोई नहीं खी सकता हाँ सही कहा, हम लोग साथ जियेंगे और साथ मरेंगे, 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 साथ हो गए अच्छे इस बीच क्या हुआ था हुज दिन क्या हुआ इनको लगता है सर्दी हो गई है कंबल देना ना भाई कंबल की जरूत नहीं है लादा जी को दोरे पड़े हैं अरे अराम से कौन बोल रहा है अरे मैं परम बोलो अरे तुम किसे फोन में बात कर रहे हैं अरे अरे अंदर लेचाओ उन्हें होश आ गया है अच्छा अधर जी उस दिन उस दिन बोलकर आप बहुश हो गया है क्या हुआ था उस दिन भी मुझे फीट्स आया थार में गिर गया था उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं अरे तो इनको उसी समय निकल लेना चाहिए था ना अबे चल चल यह से असल में गाओं के जगड़ी की वज़े पता लगा नहीं होगी आप लोग यहां पर कैसे तुम्हारे पापा को फोन आया था हेलो मैं आपकी बहु का होने वाला पती बोल रहा हूं रॉंग नंबर ब्लडी फूल हैलो कभी दस भिखारीं को एक सद खाना खिलाया तुमने जो फोन फट से कट कर रहे हो प्रिये क्या तुम्हारी प्राबलम क्या है यार प्राबलम मेरी नहीं आपके बेटे की है वो जिससे प्यार करता है मैं उससे शादी करने वाला हूं यह जानकर उसे बहुत बैड फील हो रहा है कल से सैड फील भी होगा और परसो मैड फील होगा तुम डैड हो इसलिए उससे समहाल लो उसने आपको फोन क्यूं किया था अब यह हमें क्या पता तुम्हारा फोन स्विच्ड ओफ आ रहा था तुमने फिर से क्या आफ़ाद खड़ी कर दी यह जानने के लिए हम आ गए एक मिनिट हो चब सिब मेरी लवर मुझे छोड कर गई है मेरे लिए एक दिल काटना बहुट मुश्किल हो गया है नोट बंदी में प्लैक मनी पकड़े जाने पर जितना दुख होता है ना उतना है दुख तुझे भी होना चाहिए टाइम नहीं है को ब्रदर शादी के कार्ड ओर्डर दे चुका हूँ मैं कुछ तो फाइट करो को ब्रदर इस गिदिंग टू यो नो लेजी देखते हैं किस में कितना है दम काउंड ओन बिगिन सांबर या दम बिर्यानी शंकर या राजा मॉली हुआ क्या था सुन बेटा हमें न ये गाउं चाहिए और ना ही वो लड़की हमारे साथ चलना बेटा ये बात आपको कहनी चाहिए खुशी से रहने वाले लड़कें को यहां भेज दिया अगर कुछ हो जाता तो मा क्या मैं कभी वी किसी लड़की के पीछे भागा क्या कभी किसी से बात की लेकिन उसे देखने के बाद मेरा मन सीधे है उस पर आ गया अक्सर मैं जगडा जगडा करता था लेकिन अब मैं जगड़ों से बहुत दूर रहना चाहता हूं मां तो सुचिए मुझे लड़की कितनी पसंद है आप चाहते होना कि मैं जिंदेगी में हमेशा खुश रहूं मैं खुश तभी रह सकता हो जब वह मेरी लाइफ में होगी यह सब क्या है बेटा जब इससे जगडा करने के मेरी मना किया था तब यह माना था क्या अब इसे प्यार करने से मना करेंगे तब मान पाएगा मेरी बात तो सुनिए इसे कुछ भी नहीं होगा जाओ बेटा तुम अपना काम करो हम उस लड़की को हैदराबाद लेकर जाएंगे थैंक्स पिता जी यह अची है ना सही का यह अची है अरे सुन तुने कुछ खाया या नहीं खाया कुछ दिर पहले ही के रहा खाया था थे खा खाके मोटी हुई जा रही है डूप कड़ कहीं की कि जित्म इए बुड़िया कब मालेगी ठरल कहीं कै हुआ क्या है टु रोकियो रही है बार शह hottest हो एक बार उससे मिलना चाहती हुँ यार बढ़ नहीं चाने दे रहे हैं कैसे मिलेगी अंकल वाइसां कैसे हैं अगल कार्ण प्रिंट्स हो गए है सेंटिमेंट की मुदाबिक सेकेंड कार्ण आपको देने आया हूं तो जल्दी हल्दी लगा कर दे दो ना संदीजी अब मिल गई हल्दी एक मिनिट पूरे चेहरे पर हल्दी जूला यहाँ पर बानती है आप शादी में जरूर आईएगा क्या लोग है बेटा टी या कॉफी आपकी बेटी मतलब यह कहना चाहरा है कि आपकी बेटी और मेरा बेटा जॉइंटली कार्ट देस्टिबूट करेंगे सुपर माई डाड़ी मेरे सर में दर्द है मैं कही नहीं जाओंगी माँ तुम्हें बोल रहा हूँ जा के उसे तयार करो वैसे आप लोग कहां जा रहे हैं अकड़ बकड़ मतलब तुम इनकी बेटी को लेके जा रहे हैं तो बताना तो जरूरी है न अच्छा उसके कॉलेज में कॉलेज में नहीं भेजोगे वह सर में दर्द है ना अच्छा के साइस की सहिली भी है कधा कहीं कब अफ फ्रेम में आ गई हो तो साथ ही चलो आओ जो सलाह देनी थी वो देदी है ना यही की इसके साथ शादी कैसे करोगी एक बार तो सोच लो लाइफ में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए ऐसी बखवासी सलाह देने के ल पता है तु खाने के अलावा और कोई सलाह दे ही नहीं सकती मुझे पता चल गया है कि लड़की बहुत खुबसुरत है ना जी बगल में एक बफैलो भी तो है हेलो ब्रो तेरी लवर मेरी वाइफ बनने वाली इस बास से मुझे बहुत खुशी हो रही है इसलिए फर्स कार् प्रिट करवाया नेहीं फटेगा हलो खरी है यह फायर प्रूफ है जलेगा भी नहीं ठेकेंगे तो गिरी जाए कि समझ गया ना बेटा तुझे मेरे सर की कसम है फिल्मों में सारी मा यही डायलोग मारती है आप भी मारी है ना मारी है तुमसे दो मिनिट करनी है हरी तुमसे लड़की ने चाहती है जा जो कुछ बोलना आज ही बोल देना समझा नेक्स टाइम ऐसा मौका नहीं दूँगा मेर तो नहीं है कोई शक है आपको विश्वास है ना इस पानी को इस बॉटल में डाल कर दिखाई है इसलिए मेरे सामने ये फाल्तु डायलोग मत मारा करो अंगल किसी अनपड़ गवार के सामने मारना मेरे सामने नहीं क्यों इस बत्तमीज के मूह लग रहे हैं आप लिप लॉक क साथ चलोगी मेरे तुम्हारे पगेर में नहीं जीजगती और अपने पापा को छोड़ कर भी नहीं जा सकती अरे पापरे कले ये मिल रहा और शादी मेरी होगी इस लड़की से तो इसको बहुत बुरा लगेगा कितना मज़ा आएगा है ना अंकल मौके पर चौका तो गल्ती से इंसानों में पैदा हो गया है रहे लव यू अंकल हरी मुझे बस तुम चाहिए सर एक घंटे के लिए आपकी कार चाहिए है हम रिखा किस दे दो अरे मैंने किस देने के लिए कहा था किस नहीं ओ सॉरी सर देख रहा हूं जब से आया है तुम बहुत बदल गई हो नो डाउट अरे उतरो जल्दी उतरो पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा बबुराओ सर ये बुड़े लोग यहां क्यों आये हैं सर देखने से नहीं लगता कि आये हैं या उठा के लाए गये हैं क्या कह रहे हो आज कल पूढ़ी और तो को भी उठाकर लें चालाओ अरे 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 बंदर कहीं कि मैं पापड को देखने आई थी कि कहीं का उवे ना ले जाए और तु वहां से मुझे उठाकर ले करा गया अगर ये बात मेरे बेटे को बदा चल गई ना तो वो तुम सब लोगों का गला काट कर रगतेगा हां दादा जी नाना जी मुझे माफ करना कोई दूसरा रास्ता नहीं था मेरे पास एक जमाने में जब सब लोग एक साथ रहते थे आज इतने अलग की हो गए बताईए ये पूछने वाला तू कौन होता है उठा के लाया है तो कुछ भी पूछेगा हम बताएंगे क्या एक बार जहां थूख दिया ना उसकी बात जुबान पे नहीं ला सकता इससे पहले की कुछ हो हम लोगों को शराफत से जाने दो ये क्या बोल रहे हो वो क्या कह रहे है और तुम क्या कह रहे हो मूछें सिर्फ तुमारे पास ही है हमारे पास नहीं तुझे तो वो वहीं काट देता अपनी बेहन की शकल देखकर छोड़ दे तुम चुप रहो, ज्यादा बखवास मत करो, हमने जो भी किया है सोच समझ कर किया है, हमसे अपनी तुलना मत करो अरे ओ स्वामी, साथ में हमने जन्द नहीं लिया तो क्या, साथ में हम पले बड़े तो है ना मेरे भाई इतने साल हो गए हमें अलग हुए, एक साड़ी भी भेजी तुमने उसे कभी, और याद है जब वो पेट से थी, एक हल्दी की गाट भी नहीं भेजी तुमने, और तुम्हें अपने बहन और जीजा याद है, जब वो मर रही थी बेचारी, तो भाईया भाईया कहकर आखरी व सब कुछ, यह जो बाध है वो 1998 की है, तादा जी, उतना टाइम नहीं है, हम साथ मिलकर रहेंगे, साथ ही उपर जाएंगे, समझ गये न? साथ जीएंगे, साथ मरेंगे उत्तिन सरकार के आदमियों को वापस भेज देने के बाद सब लोग खुशी में दावत कर रहे थे सब लोग भी के आपस में खाओ, हम साथ जीएंगे, साथ मरेंगे मरेंगे बिलकुल नहीं, हम साथ में रहेंगे हाँ हाँ चलो आओ हमें कोई अलग नहीं कर सकता है सही का उसके बाद अंदर क्या हुआ पता नहीं अंदर तो दोनों गए थे गले में हाथ डालकर पर बाहर आये तो दोनों खूर दें लगता है कि इनको वालों के विश्वास मत करना खाट डालो सबको अरे सुनो सुनो तुम लोग गवीन के साथ मत रहना काट डालो सबको अब तक जो लोग भाईयों की तरह रहते आ रहे थे वो अब दुश्मन बन गए थे दोनों के बीच में एक धिवार खड़ी हो गई थी दरार पड़ गया उन रिष्टों में तब भी एक दूसरे को मारा अप भी मार रहे उस रूम में हुआ क्या था ददाजी उस दिन उन दोनों के बीच उस रूम में क्या हुआ था कोई भी नहीं है जो इस बात को बता सकता हो चलो रहे अरे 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 इन लोगों को छोड़ कर तुम कहा जा रहे अरे आप भी इनको छोड़ दो रेखा किस किस मागा तो किस दे रही हो हालो कार्तिका गाओं के जगड़ की वज़े ही पता नहीं चल पा रही है और तुम्हारे घरवालों को समझाने का वक्त नहीं है तुम चली आओ मेरे पास हरी तुम्हें मेरी सिच्विशन समझ में नहीं आ रही है इक मैं तुम्हारे साथ चली गई तो सब लोग मेरे पापा को ताने मारेंगे मेरी फैमिली तो जीते जी मर ही जाएगी ऐसा कुछ नहीं होगा तुम सिर्फ हाँ बोलो मैं आभी आकर तुम है ले जाऊँगा तुम्हें जो बोल रहे ह hanno समझ में नहीं आ रहा है मैं अपनी फैमिली को छोड़कर नहीं जा सकती अरे बेटा इस गाउं के बारे में बेटा यहीं बेटा मेरा बेटा रो क्यों रहा है चलो बेटा मारो पापा को मारो असो तो बेटा हुसी नहीं आरी है पापा एई तुझे मैंने आज तक कभी हारते हुए नहीं देखा है बेटा आज भी तुनहीं हारेगा इस गाउं के जगड़े के बारे में जानने के लिए मैंने रिवेनियू रिकॉर्ड की चान मिन की ये देख ये इन्फरमेशन मिलिये मुझे सन 1978 में दोनों जमिंदारों की जमीन का एक बड़ा हिस्सा एक ही आदमी के नाम से ट्रांसफर हुआ देखना एक कर लंज हुआ है एक कर बार्सान को थाओ यह जो जो तेल्गु गा वाला लड़का है ना वह सरपंजी के घर में घुच गया है और हम सब को बहुत मारा है वो लड़का घुस्ते में आखे कई सरपंजी को मार ना दे अब जल्दी से आ चाहिए वह कॉलेज वाला लड़का है ना वो घुस्ते में सरपंजी के रूम में चला गया है पता नहीं क्या करेगा मुझे तो बहुत ही डरते करा है भाई किना सर्वे संतो निरामया सर्वे भद्रान पश्यंतू मा कस्चित दुख भाग भावेत कन्या को ले कराईये मुझे रूम मुच्श विष्व मा लाग व्यादाओ यादान पश्यंतू में तो शुत्र पनाव जय तो फट्रो तो इंक प्रेंने निया है बताता है या तेरा सर फोड़ दू मैं बताता हूं बताता हूं मैं उस दिन आओ दोस्त आजाओ आज बहुत ही खुशी का दिन है यह मेरी तरफ से तुम्हें जो भी चीजें पसंद हैं वो सब यहां पर मौजूद है डायना अरे मेरे दोस्त दिल हो तो तेरे जैसा मेरे दिल के अंदर जो रूप बसा था उस डायना को लेके तुम्हें से आया डायना तेरी नहीं डायना मेरी है दोस्त वाटर यू टोकिंग वो मेरी गल्फ्रेंड है अरे अंग्रीस लूग बटवारा करके चले गए लेकिन इसे मुझे देखे गए यह कैसी बाते कर रहा है तुम्हें यह पांच साल से छे मैने मेरे पास रहती है और छे मैने लंडन म रही है ना वह पहाड़ी उपर मेरा बंगला है अरे पागल होगा है क्या लंडन तो इसी बंगले का नाम है हमारे साथ जोका है इसमें कोई धोखा नहीं जिसे जो समझना है समझे वह मेरी है और मेरी ही रहेगी वोड़या जया है हिए ए वोड़या जए और मुझे रहे कर रहे हो न्यूज एक्ट मूझे रहे हो गोडबे मुझे बुला रही है ता न्ट पार्टीचीपेट ऑड़ तेल बन आई और ही यू बोथ आर टू आइस फिर मी अरे ऐसा तुम्हारे देश में होता होगा डाइना यहां नहीं होता अगर यह गलत है तो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो यू काईज अर्डी मैरेड अरे बाप ले यह बात करने का टाइम नहीं है आइवांट यू कंप्लीट अरे मतला औरत के लिए एक दूसरे को मारा अरे औरतों के लिए कितने युद्धोए है उसमें से यह भी एक है यह बात आपको कैसे पता चली वहाँ एक फ्रेम में पहले एक बच्चा था वह बच्चा मैं ही हूँ शीज माई मम्मी लेकिन वो तो एक अंग्रेज है ना अरे गाओं की धूपी ऐसी है तुझे क्या पता मैच हो गया बस अच्छा तुम जमीदार कैसे बन गए अरे उनके पास बहुत सारी जाइदा थी ना तो मेरी मम्मी ने अब प्रोफाइल निकालो झाल झाल तुम्हारे दादाओं ने परस्टनल छगड़ें तुम्हारे को तेलगो और तमिल जगड़े में बदल दिया अगर ये गांवालों को पता चला तो पूरा गांव एक तरफ और तुम दोनों का परिवार एक तरफ हो जाएगा अब कोई आप्शन नहीं है तुम दोनों एक हो जाओ और आप मुझे अपना दमाद बना दो केशव जो चलेगे उनके लिए जखरने से क्या फाइदा या तो माफी मांग या ये गांव छोड़ कर जा अरे मुझे तुझे इससे अच्छा दमाद और कहीं नहीं मिल सकता मुझे तुमारे जगे कोई और लीडर होगा हमें पता है हमें क्या करना है धोके बास तुझे छोड़ूंगा नहीं जहां हमारे दादाओं ने जान ली थी हम वहीं पर जबान दे रहे हैं आज के बाद हमारे बीच कोई जगड़ा नहीं होगा और इस गवाह के तौर पे मैं अपनी बेटी की शादी इस तेलगु वाले से करवा रहा हूं साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ जीएंगे साथ मरेंगे सुनो जी, देखा मेरे आइडिया ने कैसे काम किया, मैंने इसे जगड़ा करने के लिए जगड़ा करने वाले गाउं में बेजा था, लेकिन इसने दो दुश्मन गाउं को मिला कर एक कर दिया, क्या समझती हो हमारी जायदाद पर कबजा करके तो हम पर राज कर रहा था, शादी हो जाने दो फिर बताता हूं देखो हम लोग एक दुसरे का राज नहीं खोल सकते, अगर हम में से किसी का भी राज खुला तो गाउवाले उसे धक्के मार के निकाल देंगे, इस उम्र में शोभा नहीं देगा, सो जो चल रहा है उससे कंटिन्यू रहने दो अच्छा सुनो, वह रिवेंच मैंन की क्या कंडिशन है, यह किद्नापिंगे बाद तो दादी पूरी तरह बदल गई है, वह दिए, उसकी फिक्र मत करो मैं देख लूँगी मैं धेक्रों गी कमाल हो गया यार ज़ता पापाश पापा, बहुत मुश्किल हो रही है, मुरत बदलना ही पड़ेगा, उसकी कोई जिरोत नहीं, लड़की वालोंने दूला ही बदल दी, अरे क्या बखवास कर रहे है पापा, लड़के को मोशन होगा तो मुरत को बदलेंगे ना की दूले को बदलेंगे, समझे न, अब खेलना है। और घरते हैं और शुटकी वालोंने थाऊंट नहीं रहे है कर दो दूले को वालोंने थी ने दमने आ मैं आ क्यों रहे है, हो जो है कृति है।